नमस्कार। Naabhi Mein तेल डालना और पेट पे मालिश करने का भी एक बहुत ही अद्भुत फ़ायदा है जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। नाभि जो हम माँ के कोख से बाहर इस दुनिया में आते हैं तो ये नाभि ही हमारी माँ से, गर्भ से हमारा संपर्क बना रहता है। जैसे ही नाभि कटती है, अलग होती है, फिर हम आहार लेना मुंह से शुरू करते हैं। तो नाभि एक ऐसी जगह है जिसे कहते हैं कि पूरी तरह से बीमारियों का केंद्र माना जाता है। और आयुर्वेद में भी कहते हैं कि ज़्यादातर बीमारियों को पेट के रास्ते ही बाहर निकाला जाता है। तो इसमें हम अपने नाभि में तेल डाल के बहुत सी बीमारियों को दूर कर सकते हैं। जो लोग स्वस्थ हैं वो नाभि में एक ही समय पूरे दिन में रात को सोने से पहले अगर नाभि में तेल डालते हैं तो उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। जो लोग बीमार हैं, लंबे समय से बीमार चल रहे हैं, वो दिन में दो बार नाभि में तेल डाल के लाभ उठा सकते हैं। कैसे? दो से तीन बूंद नाभि में तेल डालना है सुबह उठते ही। जो लोग बीमार हैं उठते ही तेल डालें और देखें एकदम कितनी ज़्यादा ऊर्जा आपके शरीर में आ जाती है, एकदम आप अपने आप को अच्छा महसूस करने लगेंगे। रात को सोते समय आप नाभि में दो से तीन बूंद तेल डालें, इससे बहुत अच्छी गहरी नींद भी आएगी, टेंशन भी नहीं रहेगी और मस्तिष्क से संबंधित विकार भी आपके दूर होते चले जाएंगे। नाभि में हम कौन-कौन सा तेल डाल सकते हैं? नाभि में हम गर्मियों में डालेंगे तो नारियल का या कद्दू का तेल ये हम डाल सकते हैं। सर्दियों में अगर आप डालना चाहते हैं तो बादाम का तेल भी डाल सकते हैं, सरसों का तेल भी डाल सकते हैं, तिल का तेल भी डाल सकते हैं और इन तेलों में बने हुए अन्य औषधियाँ डाल के पका के उस तेल को भी आप डाल के लाभ उठा सकते हैं। तो जिस बीमारी में कौन सा तेल फ़ायदेमंद है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वैसे तो गर्मी सर्दी में अगर आप स्वस्थ हैं, स्वस्थ रहना चाहते हैं तो गर्मी में जो तेल बताए गए हैं वो डालें। सर्दी में आप तिल का, बादाम का या सरसों का, इनमें से एक, या जैतून का, जो भी आपको अच्छा लगे वो तेल डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्मियों में ख़ास तौर पे कहूँगा कद्दू का तेल या नारियल का तेल, इनमें से कोई एक तेल डाल के आप अपने आप को रोग मुक्त बना के रख सकते हैं। त्वचा आपकी बहुत ज़्यादा खुश्क है, शरीर में त्वचा से संबंधित बीमारियां तंग कर रही है, खारिश खुजली की समस्या बहुत ज़्यादा तंग करती है, तो आप सर्दियों में ख़ास तौर पे कहना चाहूँगा नीम के पत्ते सरसों के तेल में पका के उस तेल को नाभि में दो से तीन बूंद डालें, आपके लिए बहुत अच्छा फ़ायदेमंद साबित होगा। गर्मियों में नारियल के तेल में नीम के पत्ते अच्छे से डाल के, मान के चलिए 100 ग्राम आपने नीम के पत्ते का पाउडर लेना है तो उसमें 400 एम एल के करीब नारियल का तेल डाल के एक हफ्ते के लिए छोड़ दें। वो तेल एक हफ्ते बाद अच्छे से उसे छान लें। उस तेल को नाभि में डालने से त्वचा से संबंधित विकार दूर हो जाते हैं। त्वचा के अंदर जो ग्रंथियां होती हैं ना, वो पूरी तरह से एक्टिव हो जाती हैं और शरीर को पूरी तरह से मॉइस्चर उनके अंदर बना के रखती हैं और नमी वाली त्वचा रहती है। जैसे आप सर्दियों में भी अगर ऐसे करेंगे ना तो लकीर नहीं आएगी सफ़ेद रंग की, आपकी त्वचा हमेशा दमकती हुई और एक ओजवान त्वचा नज़र आती रहेगी, जिसे कहते हैं ना त्वचा स्किन शाइनिंग बोलते हैं, तो वो पूरी तरह से आपकी बनी रहेगी। पेट में गैस बनी रहती है, पेट में धरन बार बार अपनी जगह से हट जाती है या पेट में दर्द बना हुआ रहता है, पेट में कुछ भी खाते हैं पचता नहीं है, दस्त की शिकायत तंग करती है, आईबीएस की शिकायत तंग करती है, जी मिचलाता है, कुछ भी खाते हैं तो उल्टी जैसा मन करता है, तो रोज़ रात को नाभि में सरसों तेल की अच्छे से दो से तीन बूंद डालें और सरसों तेल की पेट पे हल्के हाथ से मालिश करें। बहुत तेज़ हाथ से नहीं, हल्के हाथ से मालिश करके सोएं। ऐसा करने से पेट की समस्या दूर हो जाती है। रात को सरसों का तेल नाभि में डालने से शरीर में इन्फेक्शन नहीं होता। बैक्टीरिया, वायरस या फंगस का इन्फेक्शन जब मौसम बदलता है ना तो हमारे शरीर में खास तौर पे होता है। हम naabhi Mein Tel डाल के सोएंगे तो सबसे पहला तो नाभि में किसी तरह का मैल जमा नहीं होगा, नाभि में किसी तरह का इन्फेक्शन नहीं होगा, कभी अम्बिलिकल हर्निया की शिकायत नहीं बनेगी। और दूसरे नंबर में क्या होगा कि हमारा शरीर जो बाहरी बैक्टीरिया, वायरस या फंगस के संक्रमण से हमारे शरीर को बचा के रखेगा, क्योंकि हमारे शरीर को इम्यून सिस्टम को ही बढ़ा देगा, जिससे हमारा शरीर रोग मुक्त बना रहेगा। जिन महिलाओं को मासिक धर्म खुल के नहीं आता या हार्मोन्स ठीक ढंग से नहीं बनता, या जिन महिलाओं को कितनी भी कोशिश कर रहे हैं मगर गर्भ धारण नहीं हो पा रहा, या जिन महिलाओं को मासिक धर्म के समय पेडू में बहुत ज़्यादा पेन होता है क्योंकि गर्भाशय में उनके ऐठन बनी रहती है, सूजन बनी रहती है, तो ऐसी महिलाओं को कहूँगा कि आप दो से तीन बूंद नाभि में सरसों का तेल जरूर डालें और रुई की सहायता से अच्छे से नाभि के चारों ओर, ख़ास तौर पे पेडू पे हल्के हाथ से मालिश जरूर करें सरसों के तेल की। ऐसा करने से मासिक धर्म टाइम पे आएगा, मासिक धर्म की समस्या दूर हो जाएगी और सबसे बड़ी बात, जो आपको मासिक धर्म के समय पेन होता है उसकी शिकायत नहीं होगी और समय से गर्भधारण की क्षमता आपके अंदर आ जाएगी। Naabhi Mein Tel डालने से क्या होता है, शरीर में कई जगह पे आपके ग्रंथियां हैं जो हार्मोन्स बनाती हैं, वो अपना काम ठीक ढंग से करती हैं, जिससे हार्मोन्स का संतुलन बना रहता है। वात, पित्त, कफ ये हमारे शरीर की प्रकृति होती है, जिसमें क्या होता है कि वात से लोग बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं, पित्त से कम लोग बीमार होते हैं, कफ से उससे कम लोग बीमार होते हैं। सबसे ज़्यादा आप अगर देखेंगे तो वात से लोग पीड़ित होते हैं, तो इनका भी संतुलन बना के रखने की क्षमता इसमें पाई जाती है। नाभि में तेल डालने से दो से तीन बूंद रात को सोते समय नाभि में तेल डालने से शुक्राणु, पुरुषों का जो शुक्राणु होता है उसकी पूरी मात्रा बनी रहती है। सपन दोष की शिकायत या शीघ्र पतन की समस्या नष्ट होती है। नाभि में तेल डालने से मस्तिष्क में जो हमारे तरल पदार्थ होता है जिससे याददाश्त शक्ति बनी रहती है उसकी समस्या नहीं रहती। आंखों की रेस रोशनी हमेशा तेज़ बनी रहती है, आंखों पे चश्मा नहीं चढ़ता है, नज़र कमज़ोर नहीं होती, आंखों से संबंधित बीमारियां नहीं होती हैं। होठ फट रहे हैं आपके या हाथों की हथेलियां या पैरों के तलवे फट रहे हैं जिनमें दरारें आ रही हैं, तो आप naabhi Mein Tel डालना शुरू करेंगे तो रात को रोज़ाना दो से तीन बूंद तेल डालने से होठ फटने की समस्या, हाथों में हथेली फटने की समस्या और एडी फटने की समस्या दूर होती है। Naabhi Mein Tel डालने से शरीर में सूजन या जोड़ों में दर्दों की शिकायत, वात से संबंधित रोग की समस्या नहीं रहती है। नाभि में तेल डालने से गले और फेफड़ों में कफ ज़्यादा मात्रा में नहीं होता और जो मौसम बदलता है तो उसमें सर्दी जुकाम या फ्लू की शिकायत से बचा रहता है शरीर। नाभि में तेल डाल के सोते समय जब हम तेल डालते हैं तो गहरी नींद आती है, सपने कम आते हैं, टेंशन की समस्या, अनिद्रा की समस्या दूर होती है। नाभि में सोते समय तेल डालने से हमारा दिल मजबूत बना रहता है, हमारे शरीर का नर्वस सिस्टम अच्छा बना रहता है और हम हमेशा स्वस्थ और सुंदर बने रहते हैं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।